तो हेलो मेरे भाइयों, स्वागत है आपका एक और नए व्लॉग में। और आज हम एक और मील प्रेप करने वाले हैं। आपको दिखाऊं कि मैं ओट्स कैसे बनाता हूँ, हाईली न्यूट्रिशियस और मज़ा आएगा आपको देखने में। काफ़ी अच्छा nutrition मिलेगा आपको, प्रोटीन हाई होगा, कार्ब हाई होंगे, फैट अच्छा खासा है। पोस्ट वर्कआउट में लेता हूँ मैं। तो चलो जल्दी बनाते हैं। और उससे पहले ये बता दूँ, अभी जो मैं ओट्स बना रहा हूँ उसमें ये चिया सीड्स हैं, ये यूज़ करेंगे हम। तो मैं हमेशा सुबह ही एक टीस्पून डाल देता हूँ इस ग्लास में, थोड़ा सा वो फूलता है तब खाते हैं हम। पानी में डाल देता हूँ उसको थोड़ा सा। अभी दिखाता हूँ कैसे बनेगा। फ़िलहाल चलते हैं किचन में, दिखाता हूँ कि क्या क्या डालूँगा मैं ओट्स में, और फिर लास्ट में इसका यूज़ करना है तो ये भी दिखाऊँगा। काफ़ी अच्छा प्रोटीन, आपको 45 ग्राम प्रोटीन मिल जाएगा पोस्ट वर्कआउट में, अच्छे कार्ब्स, थोड़ा बहुत फैट, तो सही रहेगा आपके लिए, एक परफेक्ट पोस्ट वर्कआउट मील बन जाएगा। चलो दिखाते हैं। बहुत सारे सीड्स यूज़ करेंगे हम, तो मज़ा आएगा आपको, खाने में भी मज़ा आएगा, इसको टेस्टी भी लगेगा। चलो चलते हैं, दिखाता हूँ किचन में। ओके यार, तो आ चुके हैं हम किचन में और मेरा फेस दिख नहीं रहा होगा मुझे पता है, बट ओट्स डालते हैं इसमें भी। ओट्स भी ख़त्म ही हो गए यार। 70 gram oats, okay 70 gram oats। और इसमें पंपकिन सीड, सनफ्लावर सीड्स और फ्लैक्स सीड्स हैं। तो ये डालेंगे हम एक बड़ा चम्मच, टीस्पून तो है नहीं है, टीस्पून से थोड़ा बड़ा है, इतना डालेंगे। ये बहुत अच्छा लगता है खाने में। इसका नाम पता नहीं क्या है यार, इसका नाम मुझे पता ही नहीं, तो ये डाल लेते हैं। सनफ्लावर सीड और फ्लैक्स सीड थोड़ी ज़्यादा। अब इसमें डालेंगे पानी। देखो ये कुछ ऐसा दिखेगा, अगर दिख रहा है तो अब दिख रहा होगा, ये कुछ ऐसा दिखेगा। तो इसको डाल देते हैं अब गैस पे। फ्लेम कम कर देंगे एकदम, ताकि क्योंकि बर्तन में चिपक जाता है ओट्स, तो एकदम फ्लेम कम रखना जब भी ओट्स बनाते हो तो। और फिलहाल इसको हमें यहीं पे खड़े रहना पड़ेगा और ऐसे ऐसे करते रहना पड़ेगा ताकि चिपके ना।
तो ये जब बन जाता है तब मैं आगे दिखाता हूँ क्या करना है। तो देखो यार, ओट्स बनने के बाद ऐसा दिखेगा। फ़िलहाल इसमें पहले प्रोटीन मिक्स करते हैं और फिर आगे दिखाता हूँ आपको। तो भाई ये प्रोटीन मैं केविन लेवरॉन के सिग्नेचर सीरीज़ है वो यूज़ कर रहा हूँ। और फ्लेवर यार ये कॉफ़ी फ्लेवर है, तो protein oats में तो उतना मज़ा नहीं आता, तो आप ये गलती मत करना। पर पानी में डाल के जब पीता हूँ मैं सुबह तो लगता है कि कॉफ़ी पी रहा हूँ, बट ओट्स में उतना मज़ा नहीं आता है। ठीक है बट खाने लायक। बट आपको मैं सजेस्ट करूँगा कि अगर प्रोटीन ख़रीद रहे हो तो चॉकलेट फ्लेवर ही ख़रीदो या कोई और फ्लेवर ख़रीदो, डार्क चॉकलेट कुछ भी ख़रीदो, बट ये कॉफ़ी वाला फ्लेवर प्रोटीन में ओट्स में डालने के लिए मत यूज़ करना, उतना मज़ा नहीं आएगा आपको। ठीक है बट उतना टेस्टी नहीं लगेगा। इसको बंद करो। और बाहर की क्वालिटी के यार बात अलग है, लेकिन बाहर की प्रोटीन का रिफाइन देखो कितना रिफाइंड प्रोटीन है, ये देखो गिर रहा है तो भी देखो। इंडिया में ऐसा टेक्सचर ही नहीं मिलेगा आपको प्रोटीन का, तो ये फ़र्क है यार। मैं इंडिया की कोई ऐसा बुराई नहीं करना चाहता, मैं खुद इंडियन हूँ तो मैं क्यों करूँगा, बट जो फ़र्क है वो तो है यार अभी भी। इससे पहले मैंने एक प्रोटीन यूज़ किया था, उसमें भी यही चीज़ देखी मैंने। तो मैं अभी ऐसे टेस्ट ही कर रहा हूँ कि इंडिया कहीं कम्पीट कर पाएगा कि नहीं, इसलिए मैं इंटरनेशनल ब्रांड्स ट्राई कर रहा हूँ। एक दिन वीडियो बनाऊंगा फिर इंटरनेशनल ब्रांड और इंडियन ब्रांड्स के ऊपर, इसीलिए मैं सबकी टेस्टिंग कर रहा हूँ अभी फ़िलहाल। तो अभी खाते हैं। ओ यार शिट, मैं बनाना लाना भूल गया एक तो, इसमें यूज़ तो नहीं करना बनाना, बट मुझे बाद में खाना था तो लेके आना पड़ेगा वो भी। कितना रिफाइंड प्रोटीन है यार, मतलब रिफाइंड मतलब I mean texture देखोगे ना इसका इतना अच्छा, मतलब देख के ही लगता है क्वालिटी प्रोटीन है।
ओके यार, तो प्रोटीन डालने के बाद वो चिया सीड जो यहाँ पे है वो इसमें मिक्स कर दिया हमने, और फिर 35 ग्राम ये पीनट बटर डाला है। तो ये था अपना protein oats.
तो अगर आप ये सोच रहे हो कि ये चिया सीड्स और पीनट बटर डालते हुए क्यों नहीं दिखाया, तो स्टोरेज फुल हो गई थी, रिकॉर्ड ही नहीं हुआ वो, मैं बोल रहा था रिकॉर्ड नहीं हुआ, बट बता देता हूँ मैं। चिया सीड डाल दिया हमने 1 टीस्पून इसमें। सब कुछ मिक्स करने के बाद पीनट बटर साइड में रखा और चिया सीड्स पहले मिला दिए इसमें और पीनट बटर साइड में ले लिया मैंने। अब इससे ऐसे कर करके खाऊंगा मैं, अभी थोड़ा गर्म है तो थोड़ी देर में खाऊंगा।
तो ये है अपना protein oats, आराम से 45 ग्राम प्रोटीन। मेरे wheyprotein में 23 ग्राम प्रोटीन है, बट अच्छा सोर्स ऑफ प्रोटीन है, प्योर सोर्स है प्रोटीन का वो, इसीलिए तो अगर आपके प्रोटीन ज़्यादा प्रोटीन है तो आपको इससे ज़्यादा प्रोटीन मिलेगा। आपके प्रोटीन में 25 या 30 ग्राम तक है तो बहुत प्रोटीन मिल जाएगा आपको, बट ये ध्यान रखना कि क्वालिटी प्रोटीन हो। तो बस यही था वीडियो, और मिलते हैं अगले ब्लॉग में या वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, गुड बाय। मैं खाता हूँ भाई जल्दी अब।